ओम तत्पुरुशाए विद्महे महादेवाए धीमही तन्नोरुद्रह प्रचोदयात जै भुलिनात आज सुनिए सावन सुम्बार वृत कथा हमारे चैनल पर आजकल सावन मास महत्यम और शिमहापुरान की कथाईं भी सुनाई जा रही हैं अगर आपको ये कथाईं सुना पसंद हो तो एक बार आप इन कथाओं को भी चरूर सुनिएगा पौराने कथा के नुसार प्राचीन समय की बात है एक गाउं में एक साहुकार रहा करता था साहुकार धनी था उसके पास अथा धन दौलत थी लेकिन उसकी कोई संतान नहीं थी साहुकार भगवान शिव को प्रसन करने के लिए सोंवार को वृत रखा करता था और वृत के दोरान वह विधी पूरवक भगवान शिव और दिवि-पारवती की पूजा और शाम को प्रदोश काल के समय शिवलिंग पर दीपक भी चलाता था साहुकार की भक्ती और पूजा अर्चना को देखकर एक दिन माता पार्वती ने भगवान शिव से कहा कि हे प्रभु ये साहुकार तो आपका परम भक्त है हर सोमवार को विधिविधान से आपकी पूजा करता है मुझे लगता है कि आपको उसकी मनुकामना अवश्य ही पूर्ण करनी चाहिए तब भगवान शिव ने दिविपार्वती की बात सुनकर कहा कि हे गौरी ये संसार एक कर्मक्षेत्र है जैसे एक किसान अपने खेत में बीज बोता है तो कुछ समय बाद उसे पेड़ मिलता है ठीक उसी तरह इस संसार में आदमी जैसा भी कर्म करता है तो उसे उसका फल भी वैसा ही मिलता है लेकिन माता पारवती ने भोले भंडारी से दुबारा अग्रह किया और कहा हेनात फिर भी आप इसकी मनुकामना को पौन कर दीजिए क्योंकि ये आपका परम भक्त है और अगर आप ही अपने भक्तों की इच्छा को पौन नहीं करेंगे तो फिर भला भक्त आपकी पूजा आराधना क्यों करेंगे माता पारवदी के इतना आग्रह करने पर भगवान शिव ने कहा देवी ये धनवान सहुकार है और इसका कोई भी पुत्र नहीं है इसलिए ये सदयव चिंतित रहता है हलंकि इसके भाग कि मैं किसी संतान का योग नहीं है परन्तु आपके आग्रह करने पर मैं इसे पुत्र प्राप्ति का वर्दान देता हूँ लेकिन इसका पुत्र केवल बारह साल तक ही जीवित रहेगा मैं इसे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता हूँ फिर एक रात भगवान शिव ने साहुकार को स्वप्न में दर्शन दिये और कहा कि उसे जल्दी ही पुत्र की प्राप्ति होगी लेकिन उसका पुत्र दीर घायू नहीं बलकि केवल बारह वश्च तक ही जीवित रह पाएगा ये बात सुनकर साहुकार ना तो प्रसन हुआ और ना ही ज़्यादा दुखी हुआ स्वप्न में सब को जानने के बाद भी साहुकार ने पूजा अर्चन जारी रखी और कुछ दिनों बाद साहुकार की पत्नी गर्भवती हो गई और उसने एक सुन्दर बालक को जर्म दिया बालक के जर्म से घर पर हर्शोलास का महौल था लेकिन साहुकार खुश नहीं था क्योंकि उसे पता था कि उसके बालक का जीवन केवल 12 वर्ष तक कही है और उसने किसी को भी ये बात नहीं बताई थी जब वह बालक 11 वर्ष का हुआ तो साहुकार की पत्नी ने बालक के विवा की बात साहुकार से कही लेकिन साहुकार ने इस बात से इंकार कर दिया और उसे शिक्षा के लिए काशी भेज दिया साहुकार ने बालक के मामा को बुलाया और पैसे देकर उन्हें बालक के साथ काशी जाने का आदेश दिया साहुकार ने मामा भांजे से कहा कि वह काशी जाते समय रास्ते में यग्य कराते हुए और ब्रहामनों को भोजन कराते हुए जाएं दोनों मामा भांजे ने ऐसा ही किया काशी जाते समय जिस रास्ते से मामा भांजे गुजर रहे थे उसका राजा अपनी पुत्री का विवाँ एक ऐसे राजकुमार से करवा रहा था जो कानना था उधर दूले का पिता इस बात से चिंती था कि अगर दुलहन पक्ष को पता चल गया तो राजकुमारी विवाह के लिए मना कर देगी इसलिए उसने जब साहुकार के पुत्र को देखा तो उसने सोचा कि मैं अपने बालक के स्थान पर तौरंड के समय इस बालक को बिठा दूँगा और दुलहन के पक्षवालों को पता भी नहीं चलेगा दुलहे के पिता ने साहुकार के पुत्र को इस बात के लिए तयार किया और वे बालक तयार हो गया इस तरह उस बालक ने दुलहे के कपड़े पहन लिए और घोड़ी पर चड़कर तोरण की रस्म को पूरा किया तोरण के बाद जब फेरों की बारी आई तो दुलहे के पिता ने फिर साहुकार के पुत्र से अनुरोध किया कि वह दुलहन के साथ फेरे भी ले ले ताकि विवह संपन हो सके और ये बात छुपी रहे मामा राजी हो गए और विवह समारो भी संपन हो गया विवह संपन होने के बाद मामा भांजा काशी के लिए प्रस्थान कर गए परंतु साहुकार के पुत्र ने दुलहन के कपड़ों पर लिख दिया कि तुम्हारा विवह तो मुझ से हुआ है लेकिन तुम जिसके साथ विदा किये जाओगी वह एक आँख वाला आदमी है और मैं काशी शिक्षा ग्रहन करने जा रहा हूँ जब राजकुमारी ने ये बात पढ़ी तो उसने राजकुमार के साथ जाने से इंकार कर दिया और अपने पिता से कहा कि ये मेरा पती नहीं है मेरे पती शिक्षा ग्रहन करने काशी गए हुए है जब सब जगह ये बात फैल गई तो मजबूरी में दुलहे के पिता ने सारी बात सच-सच बता दी और दुलहन के पिता ने फिर बेटी को भेजने से इंकार कर दिया इधर मामा भांजे दोनों काशी पहुँच गए और बालक शिक्षा ग्रहन करने लगा तब मामा ने यग्ग करना शुरू कर दिया जब साहुकार का पुत्र बारह वर्ष का हुआ तब एक दिन उसने अपने मामा से कहा कि उसकी तब्य ठीक नहीं है और वह सोने के लिए अंदर जा रहा है साहुकार का पुत्र अंदर सोने के लिए कमरे में गया तो उसकी मृत्ती हो गई थोड़ी देर के बाद जब मामा अंदर पहुँचे तो उन्होंने बालक को मृत अवस्था में देखा और बहुत दुखी हुए परन्तु वह रो नहीं सकते थे वरना उनका यग्य अधुरा रह जाता इसलिए मामा वापस आकर यग्य करने लगे और यग्य पूरा करने के बाद और ब्रहमनों को भोजन कराने के बाद मामा अपने मृत भांजे को देखकर विलाप करने लगे ठीक उसी समय उसी मार्ग से भगवान शिव और देवी पार्वती जी जा रहे थे माता पार्वती ने किसी के रोने की करुन आवाज सुनी तो भगवान शिव से कहने लगी कि हे प्रभू कोई मनुश्य रो रहा है चलिए उसके दुख को दूर करते हैं तब भगवान शिव और देवी पार्वती मामा के पास गए और उन्होंने जब मृत बालक को देखा तो हेरान रह गए क्योंकि वह भगवान शिव के आशिरवात से जन्मा साहुकार का पुत्र था माता पार्वती ने कहा हे नात ये तो साहुकार का पुत्र है जिसे आपने केवल बारवर्ष तक ही जीवन जीने का वर्दान दिया था इसलिए आज 12 वर्ष की आयू पूरी होने पर वे मृत्ति लोग को चला गया देवी पारवती ने मृत्य बालक को देखा तो उन्हें दया आ गई और भगवान शिव से हाथ जोड़ कर कहने लगी हे प्रभू आप बस एक बार इस बालक को जीवन दान दे दिजिए वर्ना इसके माता पिता जीते जी मर जाएंगे माता पारवती के कई बार आग रह करने पर भगवान शिव ने उनकी बात मान ली और उस बालक को जीवन दान दे दिया साहुकार का पुत्र जीवित हो गया और मामा भांजे अपने घर की और प्रस्थान कर गए रास्ते में साहुकार का पुत्र उसी शहर से गुजरा जहां उसका विवाह हुआ था दुलहन के पिता ने बालक को पहचान लिया और मामा भांजे को लेकर महल में आ गए फिर दुलन के पिता ने एक समारह किया और अपनी पुत्री को धूमधाम से सहुकार के पुत्र के साथ भेज दिया उद्धर जब सहुकार का बालक अपनी पत्नी के साथ घर पहुँचा तो उसके माता पिता अंदर कमरे में बंद होकर बैठे वे थे वो सोच रहे थे कि अगर उनका पुत्र सही सलामत वापस नहीं लोटा तो वो भूख प्यास से अपनी जान दे देंगे तबी बालक के मामा ने कमरे के बाहर आकर उन्हीं बताया कि उनका पुत्र जीवित और विवाह करके वापस आ गया है सहुकार ने बालक को जीवित देखा तो खुशि से उसका स्वागत किया और सहुकार का परिवार इस प्रकार खुशी-खुशी जीवन बिताने लगा ये सब भगवान शिव की करपा और सुमवार व्रत का ही प्रभाव था कि साहुकार का पुत्र अलपायू होने के बाद भी दिरगायू को प्राप्त हुआ इस प्रकार जो भी भक्त सचे मन से भगवान शिव की पूजा करके आज के दिन इस कथा को पढ़ता है अत्वा सुनता है और दूसरों को सुनाता है भगवान शिव उनके सभी दुख दूर करते हैं उनकी सभी मनुकामनाई पूर्ण करते हैं कथा समाप्त हे भोलेनाथ जैसे आपने साहुकार और उसके पुत्र पर करपा की वैसे ही इस कथा को कहने, सुनने और हुंकारा भढ़ने वाले सभी भक्तों पर करना